ऑगे तो चली आज की जो वहों आप लोगों की वहनत को आविसकार के बारे तो बन् legale विसकार किस ने क्या था धॉमस अलवा अडीसन तो कसी समझ अब बात तो शबसे पऱिए लोग जानते नाम लखिए ए तो नाम तो नाम का क्या थाग्या था थौमस अलवा एडिसन थामस अलवा एडिसन ने बल्व का अविस्कार किया तो चलिए डेट के बारे में जानते हैं इन्हों ने बल्व का अविस्कार कब किया तो लिखेंगे कब किया कब किया आविस्कार अधिए तो 21 अप्टूपर-189 इस्वई में। थामस अलबा एडिसन ने बंव का विष्कार किया ? तो बंव आ कि आ ओ-प्टूपर 183 helping क्या रिक्क इंट फटूBE function in इस्षालेजिए। बंव करते किया ? बल का आविसकार क्यों किया क्यों किया तो लिखिएगा रोसनी देने के लिए तो अन्देरे में रोसनी की जरुद होती है जिसकारंस से वा श्का विसकार होना भी जरूरी था उसलीए इस और आप लिपनाने में बन बनाने में जो लागत लगी तो लागत कितनी लगी थी तो लिखेंगे चालीस हजार डॉलर यह अमेरिकन डॉलर थी बन बनाने में जो लागत लगी था मसल वाइडिशन को कितनी लागत लगी तो चालीस हजार डॉलर तो चलीं का जन्मस्थान जानते कहां किराने वाले तो लिखेंगे अमेरिका के अमेरिका के ओरिया अमेरिका की ओहिया राज के ओहिया राज के मिलान सहर में इनका जन्म हुआ जन्म हुआ तो चलीं जर्मस्थान के बारे में जान लिए जो दफनाय गया नहीं मिर्टियों के बाद तो वह भी एक इतियासिक पार्ग थी तो लिखेंगे अद्दफन का और पर किया गया दफन के दफन जो इने किया गया तो लिखेंगा उसे थामस थामस एडिशन थामस एडिशन राश्टिये थामस एडिशन राश्टिये एतिहासिक पार्क में तो आज हम लोग बाल्व के आविसकारक के बारे में तो नाम थामस अलवा एडिशन थाक्त एक्टूबर 1889 ही इस वियू थामस पार्दियों किया तो रौष्टिये देने के लिए तो बल्ब बनाने में जो लागत लगी थी सवर परथम जब फामस अलब अडिसन ने बल्ब बनाई तो उसमें जो लागत लेगी तो 40 सज्जाड डॉलर और उनका जन्म अस्थान वो कहां के रहने वाले तो अमेरिका के ओहिया राज के मिलांद जन्मीन का जन्म दफन जो किया गया उसे थामस एडिसन राष्ट तो यह थी बल्ब कर विश्कारण से समद्ध कुछ महत्वून बातें रॉट कर लीजें गैसे